तो इंटरेस्टिंग और रैंडम फैक्ट के लिए तैयार हो जाइए। हम सभी जानते हैं कि हमारा Jupiter पृथ्वी से बहुत बड़ा है, पर कितना? तो आज हम ये जानेंगे कि पृथ्वी से Jupiter कितना बड़ा है। तो अगर हम एक हज़ार पृथ्वी को ऐसे मिला देना, पूरा एक हज़ार पृथ्वी को अगर मिला देंगे तब जाकर बनेगा एक Jupiter. एक Jupiter में करीब एक हज़ार पृथ्वी ऐसे समा सकता है। 86 परसेंट हाइड्रोजन, 30 परसेंट हीलियम से बना Jupiter का रेडियस करीब उनहत्तर हज़ार नौ सौ ग्यारह किलोमीटर का है। वहीं अर्थ का रेडियस छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर का है। अगर साइड बाय साइड रखा जाए तो Jupiter के रेडियस को कवर करने में करीब ग्यारह पृथ्वी लग जाएंगे। Jupiter सन का एक चक्कर करीब 12 साल में लगाता है। Jupiter का एक दिन 9 घंटा 55 मिनट का होता है। अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा Jupiter के 67 इंटरनेशनल सैटेलाइट यानी कि मून के बारे में पता लगाया गया है। गैलीलियो के द्वारा Jupiter के चार मून को 1610 में खोजा गया था। गैनेमीड, यूरोपा, कैलिस्टा एंड आईओ है। गैनेमीड हमारे बुध ग्रह यानी मर्क्यूरी से भी बड़ा है। जहां पृथ्वी की घूर्णन गति 1000 माइल्स पर आवर है, वहीं Jupiter की घूर्णन गति अट्ठाईस हज़ार माइल्स पर आवर है। Jupiter पर लगभग 300 सालों से एक बवंडर चलता आ रहा है और यह बवंडर इतना बड़ा है ना कि आप सुनकर हैरान हो जाओगे। इस बवंडर में लगभग दो पृथ्वी आसानी से समा सकते हैं। पर कैसे कैसे कोई बवंडर 300 सालों से चलता आ रहा है? तो ना यह बवंडर अपने आसपास मौजूद सभी हवाओं को ऑब्जर्व कर लेता है और चलता रहता है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में लिया गया तस्वीर के अनुसार रेड स्पॉट साफ दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। चौदह साल बाद 2009 में लिया गया तस्वीर में यह नोटिस किया गया कि रेड स्पॉट पहले के मुकाबले छोटा और सर्कुलर हो चुका है, यानी कि रेड जायंट को वह रिसोर्स नहीं मिल पा रहे हैं जिससे वह चलता रहता है। 2015 में रेड स्पॉट और भी ज़्यादा छोटा हो चुका है। नासा के वैज्ञानिकों के अनुसार जब वाइजर वन Jupiter के पास से गुजर रहा था, तब नासा के वैज्ञानिकों ने यह अनुमान लगाया कि Jupiter के एटमॉस्फेयर में यानी कि वायुमंडल में बिजली कड़क रही है। जब एक super hit electronic stroke atmosphere को छूता है तो एक केमिकल रिएक्शन होता है, जिससे कि एटमॉस्फेयर में मौजूद एलिमेंट्स डायमंड में बदल जाते हैं और Jupiter पर डायमंड की बारिश होने लगती है। डायमंड पर तापमान और प्रेशर बढ़ने लगता है, करीब 8000 डिग्री सेल्सियस में पहुंच जाता है। एक्सट्रीम वेदर कंडीशन के कारण डायमंड लिक्विड में बदल जाता है और डायमंड ओशन का निर्माण करता है। और सैटर्न का कोर काफ़ी हद तक सिमिलर है, जो कि बनी है लिक्विड और मेटेलिक हाइड्रोजन से। Jupiter का यही हाइड्रोजन कोर एक पावर सोर्स है, एक बहुत बड़ा मैग्नेटिक फील्ड का, जो धरती से करीब बीस हज़ार ज़्यादा शक्तिशाली है। सबसे बड़ा प्लेनेट होने के कारण इसका ग्रेविटेशनल पुल भी बहुत ज़्यादा है। एग्जाम्पल के लिए धरती पे किसी चीज़ का वेट 100 केजी है तो वही हमारे Jupiter पे 240 केजी का होगा। तो इसी ग्रेविटेशनल पुल के कारण Jupiter एस्टेरॉयड को अपनी ओर खींच लेती है। तो अगर Jupiter नहीं होता तो ये सारे एस्टेरॉयड हमारे पृथ्वी से टकरा जाते और हम इंसानों का जीवन खत्म हो जाता। हजारों सालों से ऐसे ही Jupiter हम तक आने वाले एस्टेरॉयड को अपनी तरफ खींचता आ रहा है। तो आपको क्या अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और यह वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि ऐसा ही रैंडम फैक्ट आपको मिलता रहे।